well hello everyone कैसे आप लोग दोस्तो crossbit pebble एक ऐसा true wireless earbud जिसे मैं continuously दो मैने से अपने day to day uses में लेके आ रहा हूँ या फिर यह कह सकते हो कि continuously दो मैने से use कर रहा हूँ पहला earbud है दोस्तो जिसे मैंने 2 मैने continuously use किया है otherwise कितने सारे earbuds का review किया है मैंने uses वगरा करे हैं ज्यादा ज्यादा पंदर देन या बीज द Thiन ज्यादा मैं उस्ते ज्यादा मेरे पास रहता नहीं टोस्तो यह वाला earbud जो है यह जब मैंने इसको purchase किया था तो 5-6 दिन की testing के बाद में मैंने इसका detail review भी बनाए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे इस वीडियो के description में link डाल दूँगा आप उस वीडियो को जाके जरूर देखेगा क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी interested हैं इसको purchase करने मे तो वो वाला वीडियो जो है आपको काफी helpful हो सकता है उस time जो भी मैंने बाते बताई थी इस earbud के वारे में और आज जो मैं बताने वाला हूँ उसमें जादा difference नहीं है लेकिन हाँ कुछ ना कुछ difference आ चुके हैं कुछ ना कुछ changes आये हैं तो इस वीडियो में मैं आपको आ इस चैनल को आगे ले जाने में मुझे काफी जादा मंदत मिलेगी वैसे नॉर्मली दूस्तों मैं आपको बताऊं तो ये चोटा सा चैनल है आपको भी पता है तो इतने चोटे चैनल को भी कोई बड़ी company जो है sponsor वगरा नहीं करती या फिर review unit वगरा नहीं भेजती तो यहा आप लोगों के सामने review शेर करता हूं इस वाले उसके बाद जो है ना कि उसके टेस्टिंग के बाद में मैं अपने दोस्तों के साथ मैं या फिर नेवर के साथ मैं जो है या फिर ओलक्स वगरा पर थोड़े बहुत price कम करके जो है सेल आउट कर दिया करता हूं बट यह जो एरबड है इस एरबड का मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि पांच जार के price point पे मतलब कंपने लॉंच गया था मैंने इसको purchase किया था 4500 के price point पे थोड़े बहुत coupon लग गए थे इसकी वैसे अब उस टाइम के रिव्यू में मैंने बताया था कि यह काफी अच्छा येरबड है अगर 4000 के price point पे मिलता है 5000 के price point पे ना मिलके 4000 पे मिलता है तो यह value for money येरबड हो सकता है और अच्छा रहेगा मैं recommend करूंगा 4000 के price point पे और ऐसा ही हुआ दोस्तों बार में जितने भी e-commerce websites वगड़ा है उस पे seal वगड़ा आने लगी तो यहां पे जो है ना 4000 के price point पे यह मिलने लगया लोगों को 4000 कई सारी इसे cases में में सुनने के मिलें कि कुछ लोगों ने 3600-3700 के price point पे भी इसको purchase किया है तो यहां पे मैंने all x पे जो है इसको air दिया था 3500 के range में मैंने दिया था बट कई सारी लोगों कमेंट किया कि बही जब 4000 के price point पे जो है मुझे नया मिल रहा है तो मैं 500 रुपे और देखे नया क्यों ना लोगों 3500 रुपे में पुराना क्यों हूं इसके विए से इसको यूज कर रहा था और दोस्तों में भी जो है ना इतने सारी एरबर्स हैं सबको बाट बाट के जो ह थोड़े बहुत changes है तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके looks से और आपका ज्यादा time ना waste करते हुए directly point पर आऊँगा point वाली बाते बताऊँगा तो looks तो यहां पर company ने दो color variant में इसको launch किया है black और दूसरा आ जाता इंपिरियर जैड जो कि मैंने order देखे मं जाता है वहीं पर अगर design की बात करों तो typical आप इसके case को देखेंगा तो oval shape देने का कोसिस क्या गया है और काफी compact है case भी जो है है settled है ज्यादा fancy नहीं है बट look जो है काफी अच्छा है खास करके इसका जो earbud पर पुछ बटन दिया गया है जिस पर copper की coloring करी गई है वो काफी attractive यहां पर देखने को मिल जाता है वहीं पर इसके बात करते है build quality की दोस्तों इसके उपर में जो finishing करी गई है जो touch-up दिया गया है वो काफी जादा smooth touch-up दिया गया है जिसके वैसे काफी अच्छा है कई सारी earbud ऐसे होते हैं जिसका जो case है उपर का पाट होता है यह धक्कन जो होते हैं यह कुछ time use करने के बाद जो हैना movement करने लगते हैं इधर उतर करन इसके पुछ वटन में आसा movement देखने को नहीं मिला तो यहां पर बिल्ड क्वालिटी वाकई में काफी जादा अच्छा है एक चीज को छोड़के जो इसका यह हैंगिंग वाला जो है रोप लेडरेटी टाइप का जो फैब जूज किया गया है यह हलका सा यहां से घिसना start ह और लग रहा है कि यह उपर से निकल रहा है तो यह बस एक ही जो है minor सा जो है issue है बाकी build quality काफी अच्छी आ जाती है अब बात करते हैं comfort के बारे में दोस्तों comfort पहले भी काफी अच्छा था आज भी काफी अच्छा ही है आप इसको long term में यूज कर सकते हैं 3-4 गंटे continuously आप यूज कर सकते हैं मेरे case में मुझे काफी जादा comfortable था तीन ear tips आते हैं silicone के आपके ear size के accordingly आप set कर लीजिएगा जो आपको fit बैठे उसको use कीजिएगा काफी comfortable है और काफी lightweight भी है अब बात करते हैं दोस्तों इसके betty department की तो betty में मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपने थोरी बहुत confusion है साइट पे जो है 700 mh की बताई गई है जबकि इसके user guide में 500 mh की charging case की बात करूँ जो case है उसकी battery की बात करा हूँ तो 500 mh user guide में है और website पे 700 mh की है तो यह confusion है बट वहीं पे earbud की बात करूँ तो earbud में 50 mh की battery का यूज क्या गया और मेरे testing के अंदर में सिर्फ और सिर्फ इसका जो earbud है वो पहले भी 4 गंटे 5 मिनट 10 मिनट का backup इसने दिया था 80% volume label पे continuously music सुनने में जो है इसने 4 गंटे 5 या 10 मिनट का इसने playback time दिया था और आज भी उतना ही दे रहा है और तक्रीवन जो है काफी अच्छा जो है यहां पे performance मुझे मिल रहा है वहीं पर charging time की बात करो तो यहां पर एक गंटे 10 मिनट के आसपास charging time ले लेता है पूरी तरह से चार्ज होने में और साथ मैं आपको USB type C दिया गया यानि कि fast charging को support करता है बट यहा चार्ज हो रहा होता है तो red color में दोनों LED जलते रहते हैं जैसे चार्ज खतम होता है बंद होता है आपका earbud तो यह भी बंद हो जाते है वहीं पर charging case में लगाते हैं तो वह भी आपका यह दिखा देता है आपको confusion नहीं है आपको पता है चल जाएगा कि आपका earbud full charge हुआ है कि नहीं हुआ है अब बात करते हैं दोस्तों इसका जो है ना वो microphone के बार में तो दोस्तों यहां पर सबसे पहला changes microphone में ही आ गया है मैंने starting में आपको बताया था इसका microphone काफी ठीक है काफी अच्छा है यहां पर यह जो earbud है इसको आप mono और studio दोनों mode में use कर सकते हैं क्योंक मतलब changes mono और studio में कर सकते हैं तो अब यहां पर जो है ना उस time जब मैंने इसको continuously पास दिन तेस्टिंग करे गई थी तो उस time में performance काफी अच्छा था यहां पर हो सकता है मैं भी ऐसा circumstances वगरत थे कि मुझे कोई दिकत नहीं आई उस time इसलिए मैंने आपको बताया कि काफी कर रहा है इसका microphone यहां पर देखे noises तो पहले भी थे स्टार्टिंग में detail review में भी मैंने आपको बताया था और आज मैं आपको बता रहा हूं कि noise इसमें है बट जो connection का issue है ना कि अभी को बात करते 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 जो है cut off cut off होने लगता है सामने वाले को cut cut के आवाज आती वह अक क्या है मुझे नहीं बता सकता बट यह change इसके अंदर में है दूसरा problem यह है कि इसको आप mono studio mode में यूज कर सकते हैं अब मैंने जो है जादे बार तो mono mode में यूज नहीं किया मुझे से 3 बार या 4 बार mono mode में इसको यूज किया है और जितनी बार या चार बार उतनी बार मैं म मतलब मैं नहीं बता सकता बट आप अगर एक वार mono mode में यूज करते हैं एक earbud को अपने smartphone के साथ यूज करते हैं और एक earbud आपके कोई friend यूज कर रहा है तो उस case में जब आप उससे लेते हैं और आप खुद के smartphone में दोनों को यूज करना चाहते हैं तो आपको जो है ना reset क करना परेगा पहले उसके बाद में आप करेंगे तो connect होता है ऐसा तीनों बार चारों बार जो है ऐसा ही हुआ तो यहां पर पहला दूसरा आज आते हैं इसके connectivity के यहां पर connectivity में दोस्तों 5.0 का यूज किया गया Bluetooth और range जो है वैसा ही है पहले भी जो है तक्रीबन 10 मीटर तक का range प्रोबाइट करा रहा है था disturbance के साथ में अगर आपके earphone और आपका smartphone के बीच में कोई disturbance है तो और आज भी ऐसा ही है मतलब connectivity काफी अच्छी है यहां पर कोई दिक्कत यहां पर नहीं हो रहा है बट वही वाली बात है तो अब दिक्कत करता है अब एक चीज और आपको ब लगा के जो है movie बगरा देखता हूं ताकि battery बगरा जो है उसकी टेस्टिंग कर सकूँ तो कई बार ऐसा लगा है मुझे कि automatically जो है ना एक यह बट डिसकनेक्ट हो गया एक चल रहा है आपका और था बहुत server movement बगरा किया तो फिर कुछ time के बाद में जो है वो फिर से आपका automatically connect भी हो गया ऐसा तक्रिबन अभी तक दो मेने की period में जो है ना तक्रिबन 13-14 time हो चुका है ऐसा 13-14 वार हो चुका है कि भई अपने आप ही एक disconnect हो गया एक चल रहा है आपका और फिर एक दो मिनट के बाद में फिर से automatically अपने आप दोनों जो है वो जो है connect हो गया और दोन है यहाँ पर अब मैं जो topic है वो audio पर आ जाते है कि audio कैसा है तो यहाँ पर दोस्तों थी कि audio में यहाँ पर मैंने अपने detail review में बताया था कि इसको मैंने 8.5 इस्टार दिये थे 10 में से यानि कि audio बहुत जादा अच्छा है यहाँ पर 6 mm का जो है Griffin driver का यूज किया गया है और उस time मैंने आपको बताया था कि यह काफी loud year बढ़े दोस्तों यानि कि अगर आप इसको higher volume पर सुनना चाहते हैं तो आप continuously जादे time तक यानि कि नहीं सुनते है एक गंटा सुनना चाहते है higher volume पर तो नहीं सुन सकते क्योंकि काफी ज्यादा loud है और 80% volume level काफी sufficient है काफी अच सकता हूं तो थोड़ा सा लगता है कि burn in जो है होने के बाद में इसका जो volume level है या फिर audio जो है वो enhance हुई है थोड़ा सा का इसमें compromise कर रहा है बट otherwise काफी अच्छा है यहां पर इसलिए मैं अब भी बोलूंगा कि 8.5 star ही इसको दूंगा अब भी और काफी ठीका कि यहां पर काम कर रहा है तो भाई यहीं था इसका जो है changes एक दो changes होई जैसे कि आपको बताए microphone के अंदर में microphone मुझे अब लग रह set वाला जो issue है वो और जो है आपका burn in इसका जो है उसको burn in होता है तो थरा बहुत soft हो जाता है बाद में तो आप higher volume लेवल पर इसको long period तक सुन सकते है बस यह changes है अब बात करते हैं final thought तो दोस्तों अब भी मैं आपको यह बताऊंगा कि 4000 के price point पे 4000 के price point पे अब भी value for money है अ market में आजकल 4000 में आपको wireless charging का भी option मिल जाता है touch control के साथ में low latency वाला mode भी मिल जाता है इसमें low latency यहां पे gaming में आपको पता चलेगा थोड़ा बहुत जो है आपको latency का पता चलेगा कि audio video का synchronization में हलका फुलका delay मिल जाता है यहां पे तो यहां पे अगर आपको wireless charging में interested नहीं ह है तो यहां पे यही था इसका जो है long term review दोस्तों उमेद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया हो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ शेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोबार आ मुलाकात होगे इस हिट आपके कीजिए वीडियो में तब तक लिए थाइंक्यू टेक कर एंड बाइबाए